नमस्कार, आप देख रहे हैं Siyasat ka Khel. पूर्वांचल के हिस्ट्रीशीटर मऊ जिले के पूर्व ब्लॉक प्रमुख अजीत सिंह की हत्या के तार अब पश्चिमी यूपी से जुड़ते नजर आ रहे हैं। अजीत सिंह की हत्या के लिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश के दो शूटरों का इंतजाम आजमगढ़ जेल में बंद शातिर अपराधी उधम सिंह ने कराया था। इन शूटरों में राजेश तोमर व मुस्तफ़ा उर्फ बंटी का नाम शामिल है। आपको बता दें कि वहीं इतना ही नहीं बल्कि करीब एक साल से अजीत सिंह की हत्या की साजिश रची जा रही थी। इस साजिश में जितना भी खर्चा आया वह सारा खर्चा एक ब्लॉक प्रमुख ने उठाया है। सूत्रों के माने तो आजमगढ़ जेल में बंद मेरठ के शातिर अपराधी उधम सिंह ने दो शूटर दिए थे। अजीत सिंह की हत्या की साजिश वह लोग एक साल से रच रहे थे, लेकिन उन्हें अच्छे शूटर नहीं मिल रहे थे। पहले यह तय हुआ था कि दो शूटर ही मौके पर रहेंगे, लेकिन अजीत सिंह अधिकतर बुलेट प्रूफ गाड़ी से चलता था और हमेशा असलहों से लैस रहता था। इस वजह से शातिर शूटरों की तलाश की जा रही थी। इसके लिए मेरठ के शातिर अपराधी से संपर्क किया गया, जिसने दो शूटरों की व्यवस्था करा दी। तो यह तय हुआ कि जनवरी में अजीत सिंह की हत्या की जाएगी। वहीं पुलिस सूत्रों ने बताया है कि जेल में बंद माफिया अखंड प्रताप सिंह ने कबूला है कि 11 महीने तक आरोपियों के लखनऊ में रुकने के लिए तीन फ्लैट का किराया, गाड़ियों का इंतजाम और असलहों के लिए रुपए की व्यवस्था पूर्वांचल के एक ब्लॉक प्रमुख ने की थी। इस ब्लॉक प्रमुख के लोग ही लखनऊ में शूटरों को लाखों रुपए दे गए। आपको बता दें कि अब इस मामले में कई राज खुल रहे हैं। वहीं अजीत सिंह हत्याकांड में अब इसके तार पश्चिमी उत्तर प्रदेश से भी जुड़ते नजर आ रहे हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।